हेलो गाइस, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज बात करेंगे राजस्थान इतिहास के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल होंगे। और बात की जाए इससे पहले करंट अफेयर की, तो दो तीन सवाल हैं जो हम डिस्कस करना चाहेंगे। जनता क्लिनिक की शुरुआत, दोस्तों जनता क्लिनिक जो है उसकी शुरुआत गहलोत सरकार यानी राजस्थान सरकार ने दिसंबर 2019 में की थी। आपको याद हो थोड़ा सा भी, 2019 यानी 18 दिसंबर 2019 में इसकी शुरुआत की गई थी, 18 दिसंबर 2019 में। और इसकी जब शुरुआत की गई थी वो जयपुर शहर के वाल्मीकि नगर से, जयपुर शहर के वाल्मीकि नगर से इसकी शुरुआत की गई थी, वाल्मीकि नगर से पहला शहर था जहाँ से शुरुआत की गई थी। उसके बाद में जोधपुर में इसकी शुरुआत की गई है। टीम मास्क फोर्स, ये बीसीसीआई के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है। आपको पता है बीसीसीआई जो क्रिकेट बोर्ड है अपना इंडिया का स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन है, इसके द्वारा कोरोना अवेयरनेस के लिए टीम मास्क फोर्स इनिशिएटिव लिया गया है। थर्ड है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, अभी कुछ दिन पहले ही निकाली गई थी, उसमें इंडिया का जो स्थान है वो है एक सौ बयालीसवां स्थान दिया गया है इसमें। तो ये काफ़ी ठीक नहीं है, मतलब प्रेस के रिगार्डिंग अगर देखा जाए तो एक सौ बयालीसवां स्थान बहुत ही ख़राब रैंक है। अब बात की जाए चौथा, अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना जो शुरुआत की गई थी 9 मई 2015 को, अटल पेंशन योजना थी जो 2015 को शुरुआत की गई थी और 2020 में 9 मई को इसको 5 साल हो गए हैं, 2020 में इसको 5 साल हो गए हैं। और अटल पेंशन योजना 18 से 40 वर्ष, 18 से 40 वर्ष के लोगों के लिए है। इसमें आप पहले पैसा जमा कराओ और जब आप 60 साल के हो जाएंगे तो आपको पर मंथ कुछ पैसा मिलेगा। दोस्तों इंडियन नेवी ने समुद्र सेतु मिशन ऑपरेशन सम, समुद्र सेतु से जो बाहर फंसे हुए लोग हैं उनको समुद्र मार्ग से लाने के लिए इनिशिएटिव लिया गया है समुद्र सेतु। और आपको पता ही है, सभी को पता है इस बारे में कि वंदे भारत मिशन भारत सरकार द्वारा जो विदेशों में जो हमारे भारतीय फंसे हुए हैं उनको वायुयान, वायु मार्ग से लाते हुए उनको मतलब भारत लाना है। 7 मई से ये शुरू किया गया था और काफ़ी अच्छे तरीके से ये किया जा रहा है मिशन। अब बात करते हैं, पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, किस शासक को हाल गुरु की उपाधि प्राप्त थी? ऑप्शन है महाराणा प्रताप, राणा सांगा, महाराणा कुंभा, राव जोधा। बताएं दोस्तों, जो हाल गुरु की जो उपाधि प्राप्त थी वो थी महाराणा कुंभा को। ऑप्शन स यानी कि ऑप्शन सी रहेगा इसमें। और इन्हें और भी उपाधियां प्राप्त थी। हाल गुरु यानी कि दुर्गों, यानी कि पहाड़ी दुर्गों के विजेता, पहाड़ी दुर्गों का विजेता कहा जाता है। हाल गुरु का मतलब होता है पहाड़ी दुर्गों का विजेता।
और इनको अभिनव भरताचार्य की उपाधि प्राप्त थी, यानी कि संगीत में पारंगत थे अभिनव भरताचार्य। हिंदू सुरताण, हिंदू सुरताण, राणो राय, राणे राय, रास, राणो रासो, राणे राय, राणे राय, राणो रासो, ये भी उपाधियां प्राप्त थी इनको। अश्वपति यानी कि ये घुड़सवार में मतलब पारंगत थे, अश्वपति भी इन्हें कहा जाता है, अश्वपति भी इन्हें कहा जाता है, घुड़सवार में पारंगत थे। और आपको याद हो तो इन्हें छाप गुरु यानी कि छापा मार यानी कि युद्ध में पारंगत, यानी छापा मार युद्ध में पारंगत थे, छापा मार विधि में छापा मार युद्ध में पारंगत थे ये। दूसरा सवाल आता है, आवल बावल की संधि कब हुई? ऑप्शन है 1432 ईस्वी, 1455, 1326, 1453। बताएं। इसका जो आंसर रहेगा दोस्तों 1453 है। आवल बावल की संधि 1453 में हुई थी। ये हुई थी राव जोधा, मारवाड़ के शासक थे राव जोधा, मेवाड़ के शासक थे राणा कुंभा, राणा कुंभा। ये राजमाता हंसाबाई के कहने पर हुआ था और इसके तहत सीमा का निर्धारण किया गया था, मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा का निर्धारण। आवल बावल की संधि मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा का निर्धारण किया गया था, सीमा निर्धारण। और इसी के साथ में एक और इनके साथ में समझौता हुआ था, संधि हुई थी, जो कुंभा के पुत्र थे रायमल, वो जोधा की पुत्री श्रृंगार देवी का विवाह, कुंभा के पुत्र रायमल, कुंभा पुत्र रायमल और जोधा, राव जोधा की पुत्री, जोधा पुत्री श्रृंगार देवी, जोधा की पुत्री थी श्रृंगार देवी। ठीक है दोस्तों, तीसरा सवाल है, विजय स्तंभ में कितनी मंजिल बनी हुई है? विजय स्तंभ में कितनी मंजिल बनी हुई है? 7, 8, 9, 10, बताएं। दोस्तों विजय स्तंभ में 9 मंजिल बनी हुई है, ये 9 मंजिल का बना हुआ है। ये महाराणा कुंभा द्वारा बनाया गया था, महाराणा कुंभा द्वारा बनाया गया था। सारंगपुर का युद्ध हुआ था उसकी जीत में, सारंगपुर का युद्ध 1437 ईस्वी में, सारंगपुर, सारंगपुर का युद्ध कुंभा और महमूद खिलजी, मालवा के शासक थे महमूद खिलजी, उनके हुआ था सारंगपुर का युद्ध, सारंगपुर का युद्ध हुआ था दोस्तों। इसी की विजय के उपलक्ष्य में इसका निर्माण कराने का निश्चय किया था विजय स्तंभ का। और आपको याद हो इसमें 9 मंजिलें थी, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक सौ सत्तावन सीढ़ियाँ थी, 9 मंजिलें, एक सौ सत्तावन सीढ़ियाँ।
और राजस्थान की प्रथम इमारत, राजस्थान की प्रथम इमारत जिस पर एक रुपये का डाक टिकट जारी किया गया है, सबसे पहली इमारत थी जिस पर ये डाक टिकट जारी किया, डाक टिकट। ठीक है, ये बातें याद रखना। और ये भगवान विष्णु को समर्पित है, ये स्तंभ भगवान विष्णु को समर्पित है, भगवान विष्णु को ये स्तंभ समर्पित हैं। और इसकी तीसरी व आठवीं मंजिल पर अल्लाह लिखा हुआ है। तीसरी व आठवीं मंजिल पर क्या लिखा हुआ है? अल्लाह लिखा हुआ है दोस्तों। तीसरी व आठवीं मंजिल पर अल्लाह लिखा हुआ है। आला व उदल किस शासक के सेनापति थे? आला व उदल किस शासक के सेनापति थे? हम्मीरदेव चौहान, परमादिदेव चंदेल, रतन सिंह, कानड़देव चौहान। बताएं। तो दोस्तों आला व उदल थे वो परमादिदेव चंदेल, महोबा के शासक परमादिदेव चंदेल उसके सेनापति थे आला व उदल। आपको याद हो तो महोबा या तुमुल के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान के साथ इनका युद्ध हुआ था और इनकी हार हुई थी। आहड़ को अपनी राजधानी किस शासक ने बनाई? आहड़ को अपनी राजधानी किस शासक ने बनाई? गुहिल, बप्पा रावल, अल्लट, राम सिंह। बताएं दोस्तों। इसका जो आंसर है वो है अल्लट। अल्लट ने आहड़, अल्लट ने आहड़ को अपनी राजधानी बनाई। आहड़ उदयपुर, आहड़ उदयपुर को अपनी राजधानी बनाई। और आपको याद हो तो बप्पा रावल जो थे, बप्पा रावल ने इन्होंने नागदा को अपनी राजधानी बनाया था। नागदा उदयपुर को अपनी राजधानी बनाया था। अल्लट ने तो आहड़ को बनाया था। ये गुहिल, मेवाड़ में गुहिल वंश के संस्थापक गुहिल, याद हो आपको थोड़ा सा भी। और बप्पा रावल को मेवाड़ का वास्तविक संस्थापन, संस्थापक भी कहा जाता है। अब आप बात आती है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भूतेला का युद्ध कब हुआ? बारह सौ पचानवे ईस्वी, बारह सौ पैंतीस ईस्वी, बारह सौ सत्ताईस ईस्वी, ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी। बताएं भूतेला का युद्ध कब हुआ? दोस्तों भूतेला का युद्ध जो है बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ। भूतेला का युद्ध जो है बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ। ये हुआ था मेवाड़ शासक, मेवाड़ शासक जैत्र सिंह, जैत्र सिंह व इल्तुतमिश के बीच हुआ था। इल्तुतमिश, इल्तुतमिश के बीच में ये युद्ध हुआ था और ये युद्ध बारह सौ सत्ताईस में हुआ था। इसमें इल्तुतमिश की हार हुई थी, इल्तुतमिश की हार हुई थी। मेवाड़ शासक कौन थे? जैत्र सिंह, जैत्र सिंह थोड़ा लिखने में ठीक से नहीं आ रहा, उंगली से लिखना पड़ता है दोस्तों। तो ये था बारह सत्ताईस ईस्वी में इल्तुतमिश की हार हुई थी, परंतु इन्होंने जो राजधानी थी नागदा उसको पूरी तरह नष्ट कर दिया था, राजधानी को इन्होंने नष्ट कर दिया था, हालाँकि इनकी हार हुई थी। जेम्स टोड ने सैनिकों का भग्नावेश किसे कहा? जेम्स टोड ने सैनिकों का भग्नावेश किसे कहा? सैनिकों का भग्नावेश प्रताप, सांगा, कुंभा, रतन सिंह, बताएँ दोस्तों। जो जेम्स टोड है उन्होंने सैनिकों का भग्नावेश राणा सांगा को कहा था। किसको कहा था? राणा सांगा को। क्वेश्चन नंबर एट, नाडोल की चौहान शाखा का संस्थापक कौन था? नाडोल की चौहान शाखा का संस्थापक कौन था? लक्ष्मण चौहान, विग्रहराज, हम्मीरदेव चौहान, गोविंदराज। दोस्तों नाडोल यानी पुरानी शाखा मानी जाती है चौहान की, चौहान वंश की पुरानी शाखा, और इसका लक्ष्मण चौहान ने नाडोल की शाखा का संस्थापक कहा जाता है। 960 ईस्वी, 960 ईस्वी में इस शाखा का संस्थापन किया था, इसको संस्था स्थापना की थी इस शाखा की लक्ष्मण चौहान ने। और आपको याद हो ये पृथ्वीराज के पुत्र गोविंद राज ने जब अजमेर से ये भाग कर आए थे तो रणथंभौर में चौहान वंश की नींव रखी थी इन्होंने, गोविंद राज ने। तराइन का द्वितीय युद्ध की में हार गए थे पृथ्वीराज चौहान, और पृथ्वीराज चौहान के पुत्र थे गोविंदराज चौहान। तो ये जब भाग के आए थे वहाँ से रणथंभौर, तब इन्होंने वहाँ पर चौहान वंश की शाखा की स्थापना की थी। किस चौहान शासक को मतंगा कहा गया? अजयराज, वासुदेव, विग्रहराज, विग्रहराज चतुर्थ, बताएँ दोस्तों। जो है चौहान शासक जो है विग्रहराज द्वितीय को मतंगा कहा जाता है, मतंगा इन्हें कहा गया विग्रहराज द्वितीय को। फाइनल क्वेश्चन, हिंदू पत किस शासक को कहा जाता है? लाखा, राणा लाखा, प्रताप, महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा। राणा सांगा, बताएँ दोस्तों। जो हिंदू पद की उपाधि जो प्राप्त है वो है महाराणा सांगा को हिंदू पद की उपाधि प्राप्त है। दोस्तों ये तो बात थी हिस्ट्री की, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अगले वीडियो में हम बात करेंगे top twenty five history important for exam. Thank you very much. Subscribe जरूर करें अगर वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.